असलाम लेकुम जी मैं आपका अपना होस्ट बाबा जी सेव हिस्टोरिकल प्लेसिस पाकिस्तान के साथ आज मैं आया हुआ हूँ फैसलाबाद वो फैसलाबाद जो के कभी लायलपूर था हाँ जी लायलपूर यह ब्रिटिश दोर का जो मेन एक साइन है यहां पे जो अभी तक अपनी औरिजिनल हालत में है और बिल्कुल परफेक्ट फॉर्म में जिसको मेंटेन करके रखा गया है तो यह है घंटा घर फैसलाबाद फैसलाबाद की जान आठ बाजारों का मरकस मैं इस वकत खड़ा हूँ रेल बाजार में यह मेरी बैक साइट पे रेल बाजार है अभी सुपह सुपह बाजार बंद है वरना यहां पर तो खड़े होने की जगह भी नहीं मिलती इतनी गाड़िया होती है और इतना यह क्लाफ कावर फैसलाबाद का जो के कोईन विक्टोरिय ने जो है वो सब कॉंटिनेंट में बनवाया है इसके बाद आ जाता है यहां पर इसके साथ जुड़े वे इसकी मज़े की बात यह है कि यह बनाया ऐसे तरीके से गया है ऐसा सेंटर में बनाया गया है कि इसके साथ जो है वो पूरे आठ वाजार है आठ वाजार इसको टच करते हैं और सेंटर में आके जो है वो बन जाता है घंटागर क्लाक टावर जो है वो यह आप देखें मैंने शाम को जब वो किया है तो मैंने तमाम बजारों के नाम भी बताई थे कि कौन-कौन से जो वो बजार थे मैं इसका स्टॉन लेट बाई दिखाता चलू 1903 में बनाया गया है 1903 में बनाया गया थे जला यह वे साहीं 1903 में 1905 में 1903 में 1905 में 1905 में दो साल गेर से गंदर गया हूँ यह बनाया गया यह बहुत ही खुबसूरत किसम का अर्किटेक्ट्चर है इसके मुकाबले में मैंने पाचिस्तान में कोई क्लॉक कावर इतना मेंटेंड मुंतान का देखा है लेकिन उसका और स्टाइल है अजिए देखे यहार अब इवे जो डिली जो काम ढूंते हैं लोग वो लोग यहां पर काम ढूंने के लिए सुबह स्वेरे निकल आते हैं और मस्दूरी कोफा है यह आप देखें उर्दू टेक्स के अंदर है मल्का वेक्टोरिया नहीं है बनवाया है क्लाक टावर लाइलपूत घंटागर जो के बड़ा मशूर अगर फैसलाबाद में आए और आप घंटागर ना देखें तो ऐसे लगता है जैसे आपने कुछ भी नहीं देखा क्लाक टावर है फैसलाबाद में कि जो आप आती है और आपको यहां पे निजर आती है अच्छी फार्म में इसके साथ बनावा बड़ा खुबसूरत गार्डन है चोटा सा और एजी टू सेथ है कोई यह नहीं है कि किसी के लिए कोई पबंदी है कोई बंदा जा सकता यह न क्लाक टावर है कि भी गोपार से लोग जाती है बैठती है कि फैसलाबाद मैं आपका अपना होस्ट बाबाजी सेवह सत्जरिकल प्लेसिस ऑफ पाकिस्तान सेव गुर्दारा यह राव सभा साही है। मेरा पाकिस्तान, पंजाब पेच यह है मेरा पाकिस्तान नि एऊ, हैरि मैं थोड़ा सा इसके close features जो है वो आपको दिखाता चलू फिल में धूप काम होने की विज़ा से ज़रा एक साइड डार्क है तो मैं आपको यहां सिसक जो है वो close दिखाता हूँ इसके यह देखें अजुआजयरी यह दो मगलेईं तर्स्ट के अडर जो है वो मावल का काम मैकरोना का हुआ हूआँ और पर जेपूरी यह ज्याधा जाएपूरी स्टोन जो है इसमें यूज़ ऊज़री बाज़ता करता क्राफ्टेट जेपूरी स्टोन जो पींक स्टोन के लाता था सब कॉंटिनेंट के अंदर जितनी भी ज्यादा बिल्डिंग्स हैं वो जेपुरी स्टॉन के साथ जो है जैसे बाश्याई मस्जिद है लाउर फोर्ड के अंदर है जेपुरी स्टॉन का बहुत ज्यादा सारा काम है ये युनिक आर्किटेक्चर बिल्ट बाई कुईन विक्टोरिया 1903-1905 में बना आप देख रहे हैं खुबसूरत फीचर घंटागर फ्रेसलाबाद ओल्ल लाइलपोर आप भी जब फैसलाबाद आएं तो क्लाक टावर जरूर आएं और ये प्लेस है 24 और्स की यहां पर 24 गंटे ना तो ट्रेफिक लुपती है ना लोग सोते हैं ये बिल्कुल लहोर और दिली का दूसरा रूप अक्तियार कर चुका है मैं आपका अपना होस्ट बाबाजी तो देखते रहे हैं पंजाब पेच सेव स्टोरिकल प्लेसिस ऑफ पाकिस्तान ये है मेरा पाकिस्तान सेव गुद्वाराज अन टंपल्स ऑफ पाकिस्तान सिक पीरियट फूट स्टेप्स इन पाकिस्तान और मैं आज आपको लेकर आया हूँ गैंका गर फैसलाबाद